उनके दिल में क्या चलता है आपके लिए? कोई भी एक फूल चुनिए। नमस्कार दोस्तों, जय माता दी, जय श्री कृष्णा। कैसे हैं आप सब? हम ईश्वर से यही प्रार्थना करते हैं कि आप सब अपनी ज़िंदगी में बहुत खुश रहें, सेहतमंद रहें और आप जो भी इच्छाएँ अपने मन में रखते हैं वो सब आपकी पूरी हो जाएं। ईश्वर से हमेशा हमारी यही प्रार्थना रहती है कि आपको अपनी लाइफ में बहुत सक्सेस मिले। फ्रेंड्स, बहुत ही इंटरेस्टिंग सा टॉपिक है आज का कि आपके जो पर्सन हैं उनके दिल में, दिमाग में क्या चलता है आपको लेकर। आपके सामने स्क्रीन पर दो फूल दिखाई दे रहे हैं, दो ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं, बहुत खूबसूरत से दो फ्लावर हैं। आपको जो ज़्यादा अट्रैक्ट करे उसे आपको चुन लेना है। सबसे पहले अपनी आंखें बंद करके अपने ईश्वर को याद कीजिए, फिर आप एक फूल चुन लीजिए ताकि जो भी आप रीडिंग देखें वो आपसे रेजोनेट हो जाए और इस वीडियो के माध्यम से आपको सही मैसेज मिल जाए कि ईश्वर आपको क्या मैसेज देना चाहते हैं। इस वीडियो तक अगर आप आए हैं तो आपको ज़रूर कुछ ना कुछ मैसेज मिलेगा। तो एक रिक्वेस्ट ये भी है दोस्तों कि अगर आपको पहला वाला ऑप्शन का रीडिंग मैच ना हो तो आप दूसरा भी सुन लिया कीजिए, हो सकता है वो पूरा मैच हो जाए, क्योंकि ये एक जनरल रीडिंग है। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक करें, शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ और बेल आइकन को ज़रूर दबा लें ताकि आने वाले सभी लेटेस्ट वीडियो आपको मिलते रहें। अब जिस किसी ने भी चुना है option number one triple two number को, येलो फ्लावर को, उनके लिए tarot card बता रहे हैं दोस्तों कि यहाँ पर जो सबसे स्ट्रॉन्ग साइन है वो है एरीज, लियो, सजिटेरियस, मेष, सिंह, धनु राशि, पाइसेस, कैंसर, स्कॉर्पियो, कर्क, वृश्चिक, मीन राशि। जी हाँ, अर्थ अर्थ साइन भी है यहाँ पे, टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉर्न, वृषभ, कन्या, मकर राशि भी है और air sign Gemini, Libra, Aquarius भी है। यहाँ इनकी एनर्जी भी है। तो ऑलमोस्ट सभी की साइन और एलिमेंट हैं यहाँ पर। डेट ऑफ बर्थ की बात कर लें तो डेट ऑफ बर्थ जो सबसे स्ट्रॉन्ग है वो है सिक्सटीन ट्वेंटी सिक्स, किसी भी मंथ का ट्वेंटी सिक्स, किसी भी मंथ का बाईस तारीख, किसी भी मंथ का नौ तारीख और पाँच तारीख बहुत स्ट्रॉन्ग है। बर्थ मंथ की बात कर लें तो बर्थ मंथ यहाँ पर है फरवरी, अक्टूबर, जनवरी, जुलाई और अप्रैल। अब इनिशियल की बात कर लें तो नाम का इनिशियल फर्स्ट लेटर आपका या आपके पर्सन का हो सकता है आर, एफ, सी, बहुत स्ट्रॉन्ग है यहाँ पर एम और पी, ये नाम के इनिशियल हो सकते हैं। फ्रेंड्स, अभी यहाँ पर बहुत सारे लोगों की ऐसी एनर्जी है कि उनके जो पर्सन हैं, जी हाँ, उनसे नई नई दोस्ती हुई है, जैसे मेल मुलाकात होना शुरू हुई है या तो बहुत ज़्यादा बात नहीं होती है। हो सकता है कि वो आपको एक नए फ्रेंड के रूप में मिले हैं, अभी बहुत ज़्यादा टाइम नहीं हुआ है, बहुत ज़्यादा आप दोनों एक दूसरे के बारे में नहीं जानते हैं, लेकिन उनका जो नज़रिया है, जो उनके दिल और दिमाग में चलता है, वो भी हम आपको बताते हैं और उनकी और आपकी जो कंडीशन है वो भी बताते हैं, ताकि आपको ये समझ में आए कि आपकी ये रीडिंग आपसे मैच हो रही है या नहीं हो रही है। तो कंडीशन कुछ इस तरह की हो सकता है आप लोग में से बहुत से लोग, डियर पाइल नंबर वन, आप लोगों में से बहुत से लोग ऐसे हैं जो मैरिड हैं या तो फिर कमिटेड हैं, उनकी शादी कहीं हो चुकी है या तो फिर होने वाली है, या फिर उनका किसी और के साथ अफेयर चल रहा है जैसे। और ये पर्सन, ये जो नए आपको मिले हैं, कोई नए फ्रेंड मिले हैं, मिला है, मिली है, जो भी है, वो आपके बारे में बहुत कुछ जानना चाह रहे हैं। उन्हें ऐसा लगता है कि आप अपनी लाइफ में बहुत खुश नहीं हैं और आपकी लाइफ में कुछ ऐसी प्रॉब्लम है, कोई ऐसी बात है जो आप डिस्कस नहीं करते, किसी से छुपाते हैं। तो वो यही जानना चाहते कि आप क्या छुपाते हैं। एक मिस्ट्री जैसा वो आपको मानते हैं और ऐसा लगता है उन्हें जब भी वो आपको देखते हैं कि पता नहीं क्यों ऐसा कभी किसी और से मिलके नहीं लगा है जैसा आपसे मिलकर लगता है। देखिए, ये वो भी जानते हैं कि आप मैरिड हैं, आपकी फैमिली है, हो सकता है, और आप उनके लिए बहुत इंटरेस्टेड नहीं होगे, आपके साथ कोई फ्यूचर नहीं है। लेकिन अब कहते हैं ना कि दिल दिमाग की नहीं सुनता है, तो उनका दिल जो है वो आप पर मर मिटा है और उनका दिल बार-बार यही कहता है कि आप जैसा इंसान उन्हें दूसरा कोई नहीं मिला अभी तक। वो आपको दिल ही दिल में बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं और इतने सपने देखते हैं जैसे कि वो ईश्वर से बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं, अपना आभार व्यक्त करते हैं कि ईश्वर ने उन्हें आपसे मिलाया। ऐसा लगता है उनको आपसे मिलकर कि कितना पॉजिटिव इंसान है, कितनी पॉजिटिव है और इतनी अच्छी सोच है आपकी, कितना अच्छा नज़रिया है आपका। आपकी सोच से वो बहुत ज़्यादा इम्प्रेस होते हैं और उन्हें कई बार तो ऐसा भी लगता है कि काश आप उन्हें मिल जाओ और फिर वो शादी करें आपसे, आपको अपना हम सफ़र बनाएं, आपके साथ अपनी लाइफ बिताएं और आपके साथ वो अपनी फैमिली बनाएं। वो बहुत सारे सपने देखते हैं आपको लेकर, लेकिन स्थितियाँ दूसरी हैं। आप हो सकता है बहुत से लोग तो ऐसे हैं जो अपनी फैमिली से बहुत डरते हैं, जो ये जानते हैं कि ये पॉसिबल ही नहीं है, अभी इस रिश्ते को हम आगे नहीं बढ़ा सकते हैं, या तो फिर इस रिश्ते का कोई फ्यूचर नहीं है, तो अब मुझे अपनी ज़िंदगी में कोई आंसू नहीं चाहिए, कोई टेंशन नहीं चाहिए इस तरह की। तो इस आपने ना बिल्कुल से वो दरवाजे बंद कर रखे हैं अपने दिल के, दिमाग के, जो इनके तरफ जाए वो रास्ते ही आपने बंद कर रखे हैं। आप अपनी सोच को भी इनके पास तक नहीं जाने देते हैं। और दूसरी तरफ ये हैं, आपको बहुत ज़्यादा दिल से चाहते हैं, बहुत पसंद करते हैं। वो जानना चाहते हैं आपकी लाइफ में क्या है, आपके शौक़ क्या है, आपकी पसंद नापसंद सब कुछ। देखिए, जब भी आप कुछ, हो सकता है आप कोई वीडियो डालते हो या तो फिर आप रील वगैरह डालते हैं, या आप अपनी फ़ोटोज़ जब भी प्रोफाइल बदलते हैं सोशल मीडिया पर, जब भी आप मैसेज पोस्ट करते हैं, तो ये बहुत देखते हैं उसको, क्योंकि ये जानना चाहते हैं आपके बारे में कि आपका इंटरेस्ट कैसा है, किसमें होता है, आपको क्या पसंद है, क्या नहीं पसंद है। और आप जब भी अपना डीपी देख दे डालते हैं, कुछ नया चेंज करते हैं, ये बहुत देखते हैं। और ये हमेशा देखते रहे कि अच्छा डीपी चेंज किया है आपने, अभी आप ये कर रहे हो, अभी आप एक्टिव हो, अभी आप ऑनलाइन हो, ये बहुत देखते हैं। तो आपको दूर से ही जैसे आपको देखते रहते हैं सोशल मीडिया पर, आपके मैसेज चेक करते रहते हैं कि अच्छा आपने ये पोस्ट किया है, तो वो कहीं ना कहीं आपसे बहुत अपना जुड़ाव महसूस करते हैं और उन्हें ऐसा लगता है कि आपकी साथ उनकी ज़िंदगी बहुत खूबसूरत होती अगर होती तो। पर उन्हें ये भी पता है कि आप उनके साथ एक कदम भी आगे बढ़ाने की मूड में नहीं हो, आप उन्हें बिल्कुल तवज्जो नहीं देते हो, कहीं ना कहीं कहीं कोई इंटरेस्ट ही नहीं दिखाते हो उनके लिए। और ऐसा है कि वो भी आपकी बदनामी नहीं करना चाहते, तो वो भी कोई कदम नहीं बढ़ाते। लेकिन हाँ, दोस्ती से ज़्यादा उनकी नज़रें आपको तलाशती रहती हैं और जब भी वो आपके आसपास होते हैं, कभी गौर फरमाना, आप भी देखना उनके चेहरे पर, आपको ऐसा लगेगा कि इनकी आंखों में आपके लिए दोस्ती से ज़्यादा कुछ है। तो ये आपको रियलाइज़ होगा दोस्तों बहुत जल्दी। अगर अभी आपको नहीं ऐसा लगता है तो ये आपसे दोस्ती से ज़्यादा जुड़े हुए हैं और कहीं कुछ कहना चाहिए दिल का रिश्ता आपके साथ जोड़ रखा है इन्होंने। आपके लिए बहुत केयरिंग है। आप किसी भी प्रॉब्लम में कभी भी इन्हें अगर हेल्प के लिए कहो तो ये मना नहीं करते हैं। ये हमेशा आपकी मदद करने के लिए वहाँ खड़े हो जाते हैं, चाहे कुछ भी हो जाए, ये कितने भी बिज़ी हों, पर ये हमेशा आपको यही दिखाएंगे कि इनके पास आपके लिए बहुत वक्त है।
और ये जानना चाहते हैं कि ऐसा क्या है जो आपकी लाइफ में ऐसा कुछ है जो आप छुपाते हैं और आपके चेहरे की जो स्माइल है वो सच्ची नहीं है। मतलब आपके चेहरे पर तो स्माइल है पर आपके मन में बहुत टेंशन होती है, कुछ ना कुछ ऐसा होता है जो आपको परेशान कर रहा होता है अंदर ही अंदर। तो वो सोचते हैं कि ऐसा क्या है जो आपको परेशान कर रहा है, काश मैं उसे दूर कर पाता, काश मैं उसे दूर कर पाती। तो ऐसी सोच रखते हैं आपके पर्सन और आपको बता दें कि वो दिल ही दिल में आपको चाहते बहुत हैं। अब बात कर लेते हैं सेकंड ऑप्शन की, जिसने भी चुना है सेकंड नंबर का पाइल रेड वाला रोज़, उसके लिए tarot card क्या कहते हैं। तो फ्रेंड्स सबसे पहले बात कर लेते हैं साइन और एलिमेंट की। तो सबसे स्ट्रॉन्ग जो साइन है वो है टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉन, वृषभ, कन्या, मकर राशि, कर्क, वृश्चिक, मीन राशि, Pisces, Cancer, Scorpio, Gemini, Libra, Aquarius, Mithun, तुला, कुंभ राशि थोड़ा सा कम है, एरीज, लियो, सेजिटेरियस भी थोड़ा कम है यहाँ पर। अभी डेट ऑफ बर्थ की बात कर लें तो सबसे स्ट्रॉन्ग जो यहाँ पर है डेट ऑफ बर्थ वो है 25 तारीख, 23 तारीख, 8 तारीख, 2 तारीख, 28 तारीख, 16 तारीख, किसी भी महीने की हो सकती है। अब बर्थ मंथ की बात कर लें दोस्तों तो बर्थ मंथ हो सकता है दिसंबर, अगस्त, मार्च और सितंबर, ये बर्थ मंथ हो सकते हैं। नाम के इनिशियल की बात कर लें तो आपका या आपके पर्सन का नाम का फर्स्ट लेटर हो सकता है ओ और D A S V, V for victory वाला। तो ये बहुत सारे लोगों के लिए आ रहा है, बहुत स्ट्रॉन्ग है फ्रेंड्स। आपके जो पर्सन हैं वो यही बता रहे हैं, अभी ऐसा सोच रहे हैं कि आपके और उनके बीच का रिलेशन तो अच्छा है, वो आपको बहुत चाहते हैं, आपके जो पर्सन है उनके दिल में आपके लिए बहुत प्यार है, लेकिन उनको ऐसा लग रहा है, वो ऐसा सोच रहे हैं कि आप कभी भी मैच्योरिटी नहीं दिखाते हैं। आपको जब गुस्सा आ जाता है फिर आपका नेचर बिल्कुल बदल जाता है, आप उन पे भरोसा नहीं करते, उन पर शक करते हैं। कई बार ऐसा होता है कि जब वो सब जगह से परेशान होते हैं तो उन्हें ऐसा लगता है कि अब आपके पास वो सुकून के दो पल गुजारेंगे। वो आपके पास आके उस दुनिया की सारी समस्याओं को छोड़कर वो आपसे मिलने आते हैं कि आपके पास मिलकर, आपसे, आपके पास बैठकर इतना सुकून मिले कि फिर एक हीलिंग आपसे उनको मिले, वो ऐसा सोचते हैं, पर होता उल्टा है। होता ये है कि आप भी कई बार प्रेशर देते हैं कमिटमेंट के लिए कि वो शादी करें, वो आपके लिए कोई ना कोई डिसीज़न लें, वो आपके बारे में सोचें। आपको एक बात बताएँ, वो ऑलरेडी बहुत ज़्यादा टेंशन में रहते हैं। उनकी परिवार के लोगों ने उनको इतना ज़्यादा प्रेशर में रखा हुआ है कि वो बहुत परेशान हैं। उनको शायद हो सकता है कि जॉब नहीं मिल रहा है या तो फिर बहुत लाइबिलिटी उनके ऊपर है उनके परिवार की, तो जो दिन रात उनके परिवार के लोगों ने यही बोलते रहते हैं कि तुम्हें अपनी ज़िम्मेदारियों का एहसास नहीं है, तुम्हें क्या करना है नहीं करना है, तो बहुत ज़्यादा प्रेशर बना के रखा है, उनका जीना मुश्किल कर रखा है उनकी फैमिली ने। और अब वो आपसे भी वही सब देख देख कर परेशान हो जाते हैं कि आप भी सब प्रेशर बना के रखते हैं, आप समझते नहीं। तो देखिए, उन्हें एक उम्मीद रहती है हमेशा कि आप तो समझेंगे, आप अपनी अंडरस्टैंडिंग दिखाएंगे कभी और आप उनके ऊपर शक नहीं करेंगे। देखिए, अभी वो अपने कैरियर पर फोकस कर रहे हैं बहुत ज़्यादा, क्योंकि अगर वो आपसे शादी भी करें तो भी उनके कैरियर में उनका जॉब होना ज़रूरी है, उन्हें सेटल होना बहुत ज़रूरी है। क्योंकि देखिए दोस्तों, अगर पैसा नहीं है तो फिर आपकी मैरिड लाइफ भी कुछ भी नहीं रह जाती है। वो आपको खुशियाँ देना चाहते हैं, ज़माने भर की खुशियाँ देना चाहते हैं जो आप डिज़र्व करते हैं। तो वो हमेशा यही सोचते हैं कि मैं उस लायक बन जाऊँ कि आपको खुशियाँ दे पाऊँ, पर आप उन पर भरोसा नहीं दिखाते हैं। आप आप तो ये शक भी करते हैं कि अगर वो आपको वक्त नहीं दे पा रहे हैं तो उनका इंटरेस्ट कुछ और है, ऐसा है क्या? आप हमेशा ये बोल देते हैं तो उनका दिल टूट जाता है। वो किसी और के बारे में नहीं, सिर्फ और सिर्फ आपके बारे में सोचते हैं, सपने देखते हैं। लेकिन ज़िंदगी में प्यार ही सब कुछ नहीं होता, परिवार भी होता है, कैरियर भी होता है, बहुत सारी दूसरी ऐसी चीज़ें होती हैं जो इंसान को करना होती हैं। देर सवेर कभी ना कभी आपको भी ये चीज़ समझ में आएगी कि आपके जो पर्सन है वो आपके लिए कभी ऐसे नहीं है, गलत नहीं सोचते हैं, पर आप ही उन्हें अभी समझ नहीं पा रहे हैं। उनको हमेशा ये लगता है कि आप उन्हें समझेंगे, अगर दुनिया उन्हें नहीं समझ रही पर आप तो समझेंगे। और उन्हें ऐसा भी लगता है कि आप बहुत प्यारे इंसान हैं, पर वो ये सोचने को मजबूर हो जाते हैं कि आप गुस्से में कितना ज़्यादा ओवर रिएक्ट कर जाते हैं, आप कुछ भी बोल देते हैं। तो ऐसे में हम फ्यूचर में भी कैसे हम शादी करके रहेंगे, कैसे मैं हम सफ़र बना लूँ ऐसे इंसान को जो बहुत शॉर्ट टेम्पर है, जिसे बहुत जल्दी गुस्सा आ जाता है।
आप नेचर के बहुत अच्छे हैं, नो डाउट वो भी दिल से बहुत चाहते हैं आपको, लेकिन उनके मन में ये बात बार बार आती है कि आप क्यों बचपना दिखा देते हैं, क्यों आप उनकी बातें समझते नहीं हैं। एक अंडरस्टैंडिंग जो हमेशा वो आपसे एक्सपेक्ट करते हैं वो उन्हें नहीं मिलती है। तो अगर लंबे समय तक उन्हें ऐसा ही महसूस होता रहा तो फिर वो इस रिश्ते से धीरे धीरे दूर होने लगेंगी, बहुत दुखी हो जाते हैं। अभी अभी वो आपसे दूर नहीं हो रहे हैं, लेकिन उनके मन में ये बातें आना शुरू हो चुकी हैं। और बहुत से लोग ऐसे हैं जिनके बीच में लॉन्ग डिस्टेंस इशू है और उनके जो पर्सन हैं वो बहुत ज़्यादा अभी बात नहीं कर रहे, उनके कॉल मैसेज आपको नहीं आ रहे हैं। तो आप यही सोच रहे हैं कि उनके दिल में, दिमाग में क्या चल रहा है आपके लिए, क्या वो मूव ऑन कर चुके हैं, क्या वो आपसे बात नहीं करना चाहते, या उनका इंटरेस्ट कहीं और हो गया है, क्योंकि वो हो सकता है सोशल मीडिया पर आप लोग मिले हैं और आपको ऐसा लग रहा है कि आप बात नहीं कर रहे, आप लोग मैसेज के थ्रू बात करते थे शायद, और अब उनके मैसेज आना बंद हो गए हैं या कम हो गए हैं। तो आप लोगों के मन में आ रहा है कि रीज़न क्या है। बहुत से लोगों की यही आ रहा है कि उनका पर्सन जो है वो अब उनसे उतना कनेक्ट नहीं होता है, या तो फिर बहुत बिज़ी शो करते हैं। तो एग्जैक्टली बात क्या है, तो आपको बता दें दोस्तों कि आपके जो पर्सन हैं वो अभी बिज़ी चल रहे हैं अपनी लाइफ में, हो सकता है, या तो फिर उनकी जो कोई और उनकी लाइफ में है, या तो वो मैरिड हैं, या तो फिर उनका कहीं आ, किसी और के साथ उनकी दोस्ती है, उनका कोई और थर्ड पर्सन से उनका कनेक्शन है ऑलरेडी, तो वो वहाँ कहीं बिज़ी हो सकते हैं। और अगर उन्होंने आपको कमिटमेंट दे रखा है तो फिर वो शायद मूव ऑन करने का सोच रहे हैं। और अगर वो बहुत दिनों से मैसेज नहीं करे तो ये भी एक कंडीशन यहाँ पर दिख रही है कि बहुत से लोग ऐसे हैं कि उनके पर्सन की फैमिली उनकी शादी कहीं और सेट करा रही है ज़बरदस्ती, ज़ोर ज़बरदस्ती से। तो वो बहुत टेंशन में है कि अब मैं क्या कहूँ आपको, मैं क्या जवाब दूँ और अब आपको मैं क्या कहूँ, क्योंकि वो खुद परेशान है, वो नहीं चाहते ऐसा हो, वो खुश नहीं है, लेकिन वो कुछ कर भी नहीं पा रहे हैं। सिचुएशन कुछ ऐसी है कि वो हेल्पलेस फील कर रहे हैं और ईश्वर से उस परिस्थिति में हिम्मत मांग रहे हैं कि वो कुछ एक्शन ले सकें, इसीलिए वो बात नहीं कर पा रहे हैं। तो आपके जो पर्सन है किसी न किसी प्रॉब्लम में ज़रूर है, नहीं तो वो आपसे बात ज़रूर करते, इसीलिए वो हो सकता है कोई बात ऐसी है जो आपसे डिस्कस नहीं कर सकते, उनकी फैमिली का कोई प्रॉब्लम चल रहा होगा, उनका कोई पर्सनल ऐसा मैटर हो सकता है फैमिली का, उनके पेरेंट्स से रिलेटेड, जो वो आपसे डिस्कस तो नहीं कर सकते, लेकिन वो उसमें उलझे बहुत ज़्यादा हैं।
उनका मन शांत नहीं है, मन अभी परेशान है, बेचैन है। आप थोड़ा इंतज़ार करें कुछ लोगों के लिए। आप थोड़ा इंतज़ार करेंगे तो आप खुद देखेंगे कि उनका मैसेज भी आएगा और उनका कॉल भी आएगा, क्योंकि वो कुछ अपनी प्रॉब्लम में फंसे हुए हैं और जब वो प्रॉब्लम सॉल्व कर लेंगे तो वो आपके पास ही आएंगे और आपसे बात भी करेंगे। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा कि आपके पर्सन जो हैं वो क्या सोचते हैं आपके बारे में, उनके दिल में, उनके दिमाग में क्या चल रहा है। तो दोस्तों अपना ख्याल रखें और उनका भी ख्याल रखें जिनसे आप प्यार करते हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक करें, शेयर करें, साथ ही कमेंट बॉक्स में जयकारे लगाना बिल्कुल ना भूलें। जय माता दी लिखें, हर हर महादेव लिखें, जय श्री कृष्णा लिखें, जिसे भी आप मानते हैं, thanks to universe लिखें और साथ ही आपकी जो भी प्रॉब्लम है हमारे साथ शेयर करें, हमें बहुत अच्छा लगता है अपने दिल की बात लिखें। मिलते हैं अपने अगले वीडियो में। जय माता दी, जय श्री कृष्णा।